तो यह है Kapoor Diffuser. घर और मंदिर वगैरह में कपूर के सुगंध को फैलाने के लिए इसको यूज़ करते हैं। इसको यूज़ कैसे करना है, सबसे पहले इसको प्लग कीजिए, बटन को ऑन करते ही ये रेड लाइट जलेगा। इससे क्या होता है, ये वाला हीट होना स्टार्ट हो जाता है। इसके ऊपर में ये कटोरी रखा रहता है, इसके ऊपर आपको कपूर को डालना रहता है। इसको जितना अच्छा हो सके कपूर से फील कीजिए, जितना हो सके आप ज़्यादा डाल सकते हो, इससे इसका लाइफ बढ़ जाता है। और कहीं सिंगल डाल के, जैसे एक दो पीस डाल के यूज़ कर रहे हो ना, तो फिर क्या होता है, हीटिंग प्रॉब्लम होता है। सेम किचन में जो इंडक्शन रहता है, आप कुछ नहीं रखते हो तो वो बीप बीप करके बजना लग जाता है, सेम उसी टाइप से है। इसमें नोटिस तो नहीं देता है, लेकिन हीटिंग के कारण इसका लाइफ कम हो जाता है। तो इसको जितना हो सके अच्छे कंप्लीट से भरो। धीरे धीरे क्या होता है, ये गर्म होता है ना, तो ये तीन चार मिनट बाद ये इसका धुआँ उड़ने लग जाता है, तो वो फिर आपके रूम या फिर घर वगैरह है वहाँ एयर में फैलेगा। तो इससे कपूर का जो सुगंध रहता है ना, वो फैलना स्टार्ट हो जाता है। इसको ऐसे भर के यूज़ रख दीजिए और जब जब यूज़ करना है बस बटन ऑन कीजिए।